मदू अपने मा पापा की लाड़ ली थी, वो हमीशे अपने पापा की मदद किया करती थी ये लीजिये पापा, मैंने ये कुर्टे के बटन टांक दिये हैं बहुत अच्छे बेटा, अब तुमें सिलाई करना भी सीख लेना चाहिए, क्या पता ससुराल में काम आ जाए? क्या पापा, आप फिर मेरी शादी की बात कर बैठे, मैं तो यहीं आपके पास रहना चाहती हूँ हाँ हाँ मेरी लाडली, तुम अपने पापा के पास ही रहो धीरे धीरे मधू के पापा ने उसे सिलाई करना सिखा दिया मधू को सिलाई करना बहुत पसंद था, तो वो अकसर अपने पापा की दुकान में काम किया करती थी यहीं वल्लब ने मधू को देखा और उसे वो भाग गई वल्लब ने मधू के पिताजी से रिष्टे की बात की और कुछ महिनों बाद वल्लब और मधू की शादी हो गई वल्लब अच्छी नौकरी करता था इसलिए शुरू शुरू में सब ठीक था दो साल बाद जब मधू ने बेटी को जन्म दिया देखिये जी कितनी प्यारी है आँखे देखिये आप क्या देखूं तुमने मुझे कुछ देखने लायक छोड़ा है क्या मेरे घर वाले सब वारिस का इंतजार कर रहे हैं अब किस मुझे उन्हें बताऊं कि तुमने एक लड़की को पैदा किया है पर लड़का हो या लड़की है तो ये हमारी ही ना ये लड़की सिर्फ तुमारी है मेरी नहीं वल्लब वहां से चला गया और मधू रोने लगी कुछ देर बाद मधू के पापा वहां आए मधू ने उन्हें सब कुछ बताया तु फिकर मत कर मैं दामाजी से बात करूँगा सब ठीक हो जाएगा पर वो इस लड़की को अपनाएंगे क्या? क्यों नहीं अपनाएंगे? आखिर उसका अपना खून है मधू की पिता अची उसे दिलासा देने लगे फिर वो वल्लब से मिलने उसके घर गए बेटा वल्लब तुम इतने समझदार हो बेटा ये बेटी होना तो ये तो उपर वाले की मर्जी है उसमें हम क्या कर सकते हैं? हो सकता है कि तुमें अगली बार बेटा हो? वल्लब ने मधू के पिता की बात मान ली और वो मधू को लेने अस्पताल गया वल्लब मधू को घर तो ले आया पर वो खुश नहीं था अरी हो मधू इस लड़की का शोर सुनकर कान के परदे फट गए हैं मेरी मा इसको चुप करवाओ वल्लब को अपनी बेटी एक आँख नहीं भाती थी जैसे तैसे कुछ महीने बीट गए और मधू एक बार फिर गर्भवती हुई इस बार अगर लड़का नहीं हुआ न तो तुमें तुमारे पापा के घर भेज दूँगा समझी मधू को अस्पिताल में एडमिट किया गया और वल्लब बाहर इंतिसार करने लगा मुबारक हो आपको लड़की हुई है लड़की का नाम सुनते हैं वल्लब का मुँ लटक गया और वो तुरंत वहां से चला गया आपके पती ऐसे चले क्यों गए? क्या? वो कहां गए? मधू वल्लब को रोकने उठी रही थी कि तभी उसके पिता वहां आ गए पापा, पापा वो उसे में चले गए फिर बेटी होई है अब क्या कर सकते हैं? जो विधी है वो होगी ही मधू अपने पापा के गले लगकर रोने लगी मधू के पापा एक बार फिर वल्लब से मिलने गए इस बार मुझे कुछ सुनना नहीं है आप चुप चाप अपनी बेटी और उसकी बेटीओं को अपने साथ ले जाए पर वो बच्चिया तुमारी भी है उन लड़कियों से मेरा कोई वास्ता नहीं है ये सुनकर मधू के पापा हताश होकर वहां से चले गए वो मधू और उसकी दोनों बेटीओं को अपने घर ले गए मधू के पापा की उम्र हो गई थी फिर भी वो सिलाय का काम करते थे ताकि वो मधू और उसकी बेटीओं को अच्छे से पाल सके लेकिन दो साल बाद मदू के पापा चल बसे अब मदू के पास कोई सहारा नहीं था मदू ने अपने आपको संभाला और खुद सिलाय का काम करने लग गई वो अपनी दोनों बेटियों को संभालते संभालते सिलाय का काम भी करती थी देखते देखते उसकी दोनों बेटियां बड़ी हो गई और स्कूल जाने लगी मदू की बड़ी बेटी माया स्पोर्ट्स में पहुत अच्छी थी मैं आपकी परस्तिती जानता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप माया को सपोर्ट कीजे वो टैलेंटेड है और बहुत जल आपका नाम रोशन कर दिखाएगी सेट जितना मुझसे हो सकता है मैं करूंगी पीटी सर ने माया की कोचिंग जारी रखी और मदू दुकान पर ओवर टाइम काम करने लगी ताकि वो माया को सेहत मंद खाना और उसकी स्पोर्ट की जरूरत की चीजे दिलवा सकें माया भी जी तोर महनत कर रही थी इन दोनों मा बेटियों की महनत रंग लाई और माया ने स्टेट लेवल चेंपिनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया माया ने अपनी मा का नाम रोशन कर दिया जब उसकी और उसकी मा की तस्वीर अख़बार में आई ये तस्वीर देखकर वलब सोच में पड़ गया कि आज उसका भी नाम उस अख़बार में होता अगर वो बेटी के जन पर अपनी पत्नी को अकेले ना छोड़ देता उसकी इच्छा थी कि वो वापस जाकर माफी मांगे पर अब किस मूसे विवेक और राधा का एक आम सा परिवार था जिसमें उनकी जोड़मा बेटियां थी सीता और गीता सीता अकसर किताबों में गुसी रहती थी और गीता को तो पढ़ाई एक आँख नहीं भाती थी वो पढ़ाई की बुक के अंदर कॉमिक्स पढ़ा करती थी और जब रिजल्ट का दिन होता तो गीता का चहरा हमेशा लटका हुआ ही रहता क्योंकि टीचर उसकी मम्मी को अच्छे से खरी-खोटी सुनाया करती और जब बात सीता की आती तो टीचर हमेशा तारीफ करते नहीं थकती थी लगता ही नहीं कि ये दोनों जुणवा बैने हैं एक क्लास में कुश्ट आती है और दूसरी हमेशा फेल होती है आप गीता की पढ़ाई पर भी थोड़ा ध्यान दिया कीजिए विवेक और राधा टीचर के सामने कुश बोल ही नहीं पाते थे क्लास से बाहर निकल कर विवेक गीता को डाटने लगा गीता कभी तो पढ़ाई को सिरसली लो हमेशा तुम्हारी वज़ा से टीचर की बाते सुननी पढ़ती है कुछ तो सीखो सीथा से तुम पढ़ाई नहीं करोगी तो कैसे चलेगा विवेक गीता को डाट रहा था ये सब पीटी टीचर ने देख लिया और वो वहाँ आए गुड मार्निंग सर गुड मार्निंग गीता आप इसे डाट क्यूं रहे हैं? सर आप तो जानते ही होंगे हर एक्जाम में फेल हो जाती है ये ये देखे सीथा हमेशा टॉप करती है और गीता हमेशा फेल हो जाती है टीचर हमेशा गीता के लिए सुनाती है अब आप भी बताएए इसका क्या करूँ? सर, हर बच्चा एक जैसा नहीं होता माना सीथा और गीता जुरुआ बहने है पर उन दोनों की भी पसंद अलग है गीता स्पोर्स में बहुत अच्छी है पर सीथा को स्पोर्स नहीं पसंद आपको गीता को उस चीज में सपोर्ट करना चाहिए जो उसे पसंद है अकर गीता को आप सपोर्ट करेंगे तो वो बहुत अच्छी बैट मिंटन प्लेयर बन सकती है मुझे गीता पर बेली बे मैं खुद आपके घर आने वाला था ये पूछने कि क्या मैं गीता की ट्रेनिंग स्टार्ट कर दू पीटी सर की बात सुनकर विवेक और राधा को लगा कि उन्हें गीता को भी सपोर्ट करना चाहिए ठीक है सर आप इसकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दीजे अगले दिन सुभा सुभा पीटी टीचर गीता को पिक करने आए वो दोनों दोरते हुए बैडमिन्टन ग्राउंड पे गए और वहाँ अगले दो घंटे गीता ने बैडमिन्टन प्रैक्टिस की गीता बहुत फोकस्ट थी यह सिलसिला दो महिनों तक चलता रहा और फिर गीता एक इंटरनेशनल बैडमिन्टन मैच में उतरी विवेक और राधा अपनी बेटी का मैच देखने आए वो लोग दंग रह गए गीता की फुर्ती देखकर ओडियन्स के मूँ से गीता का नाम सुनकर राधा की आखों में पानी आ गया गीता ने वो मैच जीत लिया और यहां से शुरू हुआ गीता का सफर गीता अब भी अपने पीटी सर के साथ ट्रेनिंग करती थी पर अब उसे पॉर्मल बैडमिन्टन एकाडमी जॉइन कर ली थी मैं तो एक नॉर्मल गवर्मेंट सर्देंट हूँ महिने के बीस हजार ट्रेनिंग के लिए कैसे लाओंगा राधा लेकिन गीता का सफना भी पूरा करना है बुरा न मानू तो मैं आपके मदद करना चाहती हूँ तुम कैसे मदद कर सकती हो मैं पापर और अचार बना कर बेचूंगी तो 15-16,000 कमा ही लूँगी पर तुम घर का काम करते हुए ये सब कैसे करोगी आप मेरी मदद कर देना और सीता गीता तो है ही सब हो जाएगा फिकर मत कीजिए गीता की ट्रेनिंग के लिए सारा परिवार पापर और अचार बना कर बेचने लगा एक साल बात गीता स्टेट लेबल बैब्मिंटन चैंपियन बन गई अब भी उसका सारा परिवार उसका खर्चा उठा रहा था गीता ने जी जान से मेहनत की वो घंटों तक ट्रेनिंग करती थी और छे महीने बाद उसने नेशनल लेबल पर गोल्ड मेडल जीती लिया गीता की तस्वीर अकबार और न्यूस पर आने लगी और गीता को अलग अलग स्पोर्ट्स कंपनी से स्पॉंसर्शिप मिलने लगी अग गीता एक सेलेब्रिटी बन गई थी उसकी ट्रेनिंग और घर का खर्चा अब स्पॉंसर्शिप से आ रहा था अग गीता और भी ज्यादा फोकस थी उसका सपना था कि वो इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियंशिप भी जीते अब वो पूरा पूरा दिन ट्रेनिंग करती थी जो टाइम बच जाता वो अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करती थी आखिर वो दिन आही गया जब गीता ने इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियंशिप जी थी ली हर जगा गीता के बड़े बड़े पोस्टर लगे थे स्टेट गवर्मेंट में गीता को एक बंगलो गिफ्ट किया और वो एक बड़े स्पोर्स ब्रैंड की ब्रैंड एमबेस्डर बन गई थी अब गीता अपने पूरे परिवार का खर्जा खुद समभाल रही थी विवेक जी ने वॉलेंटरी रिटार्मेंट ले ली थी और गीता का सारा परिवार खुश था पर किसे पता था कि स्पोर्स में भी करियर बनाया जा सकता है अब जब विवेक और राधा गीता की पढ़ाई के बारे में सोचते हैं तो हस पढ़ते हैं झाल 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 झाल